चिंता या घबरहाट के बारे में थोड़ा विस्तरूत बात आज में करने वाला हूं मेरा नाम है डौक्टर दीपक क्याएकर मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्चित अद्ने हूं महाराष्ट्र में मुवी बढ़ अकुला यहां प्रेट्रीज करता हूं एंग्जाइटी यह बहुती नौर्मल है यह नौर्मली किसी को बहा सकती है यह भावना है एक एमोशन है और वह एमोशनल रियक्षन है कुछ होता है तो अपने एमोशनल रियक्षन देते हैं इन दो फ कि अनिश्चितता है यह सो होती है यहां कुछ अच्छी पीत भी अकु सकती है तो मतलब अच्छी यह बूरा इंसिरंट हो कि जब अनिश्चितता है उसको फेस नहीं कर सकेंगे तो अग्जाइटी यह घबराट होती रहती है यूजर है यह यूज एसा कोई situation है तो आदमी क्या करता है कि fight करेगा मतलब से जगड़ेगा flight करेगा मतलब भाग जाएगा या freeze हो जाएगा मतलब निप्चित पड़ जाएगा गिर जाएगा तो ये तीन वे से कुछ नपकुछ रिस पांस वो देता है usually क्या होता है कि वह ऑप्सकार्णा स्वाबाभी अरपे जाने का है और फ्लािए करना है कहीं तो तो एंसीन होना स्वाव भी काई कोई प्राब्लम नहीं है मगर वह एंसीन बहुत ज़्यादा रहना वह प्राब्लमटीक है एंसावड वारों को छे अलग अलग बाते में आपको बताओंगा छे पॉइंट्स जिसमें वह एंसावड रहसाम बोल सकते हैं नम्बर एक बिना कारंट बिना अपेक्षित बहुत जादा चिंता ख boiled कोई कारंग नहीं और कोई अपेक्षा भी नहीं तो भी बहुत चिंता रहती ब्रक कारंगा। नम्बेर दो बहुत जादा रिसपauKS देना , up up number तो वह anxiety disorder का करन सकता है, नमबर दू, नमबर तीन, जो डर है वो unrealistic है, मतलब reality में ऐसा कुछ नहीं है, मगर इनको डर लग रहा है, तो वो एक unrealistic fear, जो है, वो anxiety disorder में होता है, नमबर चार, problem खतम होने के बाद या situation खतम होने के बाद भी, ये वेक्ति डरासा रहता है, घबराट र लक्षन हो सकता है, नमबर पांच, लक्षन कंट्रोल के बाहर जाता है, ऐसको लगता है, बहुत ज्यादा, नमबर चे लोग परिसिती को टालते है, जहां anxiety उनको होती है, वो नहीं जाएंगे बाद, हवाईजाज में जाने का उसको डर लगता है, बहुत anxiety हो जाती है, तो तो वह तो नॉर्मल हो और नॉर्मल होने के बाद में भी एकार वेक्ति जाता है उसको डर लगता है चिंता है घबराट है मगर वह अपनी आत्रा कर लेता है मगर दूसरा एक लगती जिसको anxiety disorder है वह तो वह टालेगा जाये गई नहीं मतलब उसका जॉब भी समझो जाता है या जॉब से जॉब भी उसको खोना पड़ता है तभी वह जॉब खो देंगा मगर वह जाएंगा नहीं उसको anxiety disorder बाकि anxiety यह नार्मल इमोशन है नार्मल भावना है और यह रहना कोई अस्वाभविक नहीं है और बहुत ज्यादा कंट्रोल के बाहर के हो जाता है जिससे हमारा रोश का जीवन प्रभावित होता है हमारे आसपास के लोगों के उपर उसका प्रभाव पड़ता है तो उसका फिर इलाज करना जरूरी है और उसका इलाज जो है वो मेडिसेंस हिपनो थेरेपी काग्निटीव हेर थेरेपी यह अलग अलग ट्रीटमेंट जो उप्चार पद्धित है उससे हो जाता है थैंक्यू बेरे मच्च करạtवा है औरी त्रीम कर्दार्एल पीराण भा बेरे ता सके जो है पर नहीं कि वोयां जो है एलाज करे मच्च